हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम रूट ऑफ Administration के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो मेरा नाम है Santosh Sopanrao Sarnaik, M S pharmaceutic, CEO of the only pharmacy. तो जिस साइड से हम किसी भी ड्रग को दे रहे हैं उस साइड को हम बोलते हैं उसका रूट ऑफ Administration. तो अलग-अलग रूट की अलग-अलग बायो अवेलेबिलिटी रहती है। Vary in route of administration responsible for changing the bio availability. तो बायो अवेलेबिलिटी क्या होती है, इसको अगर हमने दो पार्ट में ब्रेक किया, बायो और अवेलेबल। बायो का मतलब होता है सिस्टमिक सर्कुलेशन यानी कि ब्लड, और अवेलेबल का मतलब होता है उधर पहुंचना, ओके, उधर रीच होना। जिस रेट से और जिस एक्सटेंट से हमारा ड्रग सिस्टमिक सर्कुलेशन यानी कि ब्लड में पहुंच रहा है उसको हम बोलते हैं बायो अवेलेबिलिटी। तो इसमें दो टाइप रहते हैं, रिलेटिव बायो अवेलेबिलिटी और एब्सोल्यूट बायो अवेलेबिलिटी। तो रिलेटिव में बेसिकली क्या होता है कि इसमें क्या होता है, मान लो कि हमारे पास एक पैरासीटामोल ड्रग है। पैरासीटामोल ड्रग का हमारे पास दो फार्मूलेशन, एक है टैबलेट है और एक हमारे पास सिरप है, ओके, एक टैबलेट है और एक हमारे पास सिरप है। तो हम टैबलेट और सिरप का जो हम बायो अवेलेबिलिटी कंपेयर करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, relative bio availability, okay. Tablet का हम सिरप के साथ कंपेयर करते हैं उसको हम बोलते हैं रिलेटिव बायो अवेलेबिलिटी। और एब्सोल्यूट बायो अवेलेबिलिटी क्या होता है कि हम क्या करते हैं, किसी भी डोसेज फॉर्म का, किसी भी डोसेज फॉर्म का, ओके, किसी भी रूट का और किसी भी डोसेज फॉर्म का कंपैरिजन हम आईवी के साथ करते हैं। तो हमारे पास क्या है, टैबलेट है, नहीं तो कुछ सिरप है, नहीं तो कुछ सस्पेंशन है, कुछ भी है, उसका कंपैरिजन हम क्या कर रहे हैं, आईवी के साथ कर रहे हैं उसी ड्रग के, okay. IV tab sorry IV paracetamol, paracetamol का हम, अ, टैबलेट के साथ कंपैरिजन कर रहे हैं, ओके, टैबलेट पैरासीटामोल के साथ, उसको हम बोलेंगे एब्सोल्यूट बायो अवेलेबिलिटी। तो इसमें तीन टाइप होते हैं, एंट्रल, पैरेंट्रल और लोकल। तो एंट्रल का मतलब होता है, एंट्रल ये एक ग्रीक वर्ड से डेराइव हुआ है, उसका नाम है एंट्रॉन, एंट्रॉन जिसका मतलब होता है इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन। और इसमें क्या होता है कि हमारा ड्रग इंटेस्टाइन से गुजर जाता है। और ये दो वर्ड से बना हुआ होता है पेरेंट्रल, एक होता है पैरा और एक होता है एंट्रॉल। एंट्रॉल का मतलब आपको पता है, एंट्रॉन का मतलब होता है इंटेस्टाइन और पैरा मतलब क्या होता है आउटसाइड। तो इसमें हम बाईपास कर देते हैं इंटेस्टाइन को, इंटेस्टाइन में नहीं हमारा ड्रग जाता। तो लोकल में क्या होता है कि लोकल इफेक्ट रहता है बॉडी सरफेस के ऊपर। तो एंट्रल इसमें हमारा ड्रग सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा पर वो इंटेस्टाइन के थ्रू जाएगा, drug is going to the intestine. This is again classified into, इसके अगेन चार टाइप है। तो पहला उसमें आता है ओरल, दूसरा रेक्टल, तीसरा बक्कल और चौथा सबलिंगुअल। तो ओरल में क्या है कि ज़्यादातर हम ड्रग इसी रूट से देते हैं, most of the drugs is given by the oral route. इसका एडवांटेज क्या है, ये इजी टू यूज है, कोई भी यूज़ कर सकता है और इसके लिए कोई स्किल नहीं रख, नहीं लगती और स्टेराइल रहता है, मतलब इसको स्टेरिलिटी की ज़रूरत नहीं होती, इकोनॉमिकल रहता है और सस्ता भी रहता है, चीप।
इसका डिसएडवांटेज क्या है? फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म इसका डिसएडवांटेज है और इसको हम इमरजेंसी के केस में यूज़ नहीं कर सकते और नोजिया और वोमिटिंग इसका एक डिसएडवांटेज है। नोजिया और वोमिटिंग के केस में हम ओरल रूट को यूज़ नहीं कर सकते। और कुछ ड्रग जो होते हैं, जो गैस्ट्रिक एंजाइम के कारण डिग्रेड होते हैं, इसका एग्जांपल है इंसुलिन इंसुलिन गैस्ट्रिक एंजाइम के कारण डिग्रेड होता है तो इंसुलिन को हम ओरली नहीं दे सकते। तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म में बेसिकली क्या होता है कि हमारा जो ड्रग है, हमारा ड्रग पोर्टल वेन के थ्रू लीवर में जाता है। हमारा ड्रग हमारा ड्रग पोर्टल वेन के थ्रू लीवर में जाता है और लीवर में उसका मेटाबॉलिज्म होता है और लीवर में उसका मेटाबॉलिज्म होने के बाद वो ब्लड में जाएगा, यानी सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा। तो इस कारण इसकी बायो अवेलेबिलिटी यानी कि इसका सिस्टमिक अवेलेबिलिटी कम होता है। ओके, उस ड्रग का सिस्टमिक अवेलेबिलिटी कम होता है, यानी कि उसकी बायो अवेलेबिलिटी कम होती है, इस कारण उसका डोज हमें ज़्यादा लगता है। So that's why we need more dose in case of oral route of administration. तो डोज क्या होता है? ओके, डोज ऐसा अमाउंट होता है कि जो अमाउंट हमें थेरापेटिक एक्टिविटी के लिए ज़रूरी होता है। Okay, amount of drug needed for therapeutic activity is called as dose. तो बेसिकली इस डायग्राम से आपको पता चल गया होगा कि फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म क्या होता है। ये जो हमारा ड्रग है, ये इधर एक पोर्टल वेन रहती है, ओके, इधर एक पोर्टल वेन रहती है, ओके, तो पोर्टल वेन के थ्रू हमारा ड्रग लीवर में जाएगा और लीवर में उसका मेटाबॉलिज्म होगा और लीवर में उसका मेटाबॉलिज्म होगा और मेटाबॉलिज्म होने के बाद सिस्टमिक सर्कुलेशन यानी कि ब्लड में आएगी। तो इसका डोज हमें ज़्यादा लगेगा, इसमें बायोअवेलेबिलिटी कम होगी, इसके कारण इसका डोज हमें बढ़ाना पड़ेगा। तो रेक्टल जो रूट होते हैं उससे हम ज़्यादातर परगेटिव और इरिटेंट ड्रग देते हैं। तो इसका एडवांटेज यही है, इस इससे हम परगेटिव और इरिटेंट ड्रग भी देते हैं। इसकी लोकल भी एक्शन रहती है और इजी टू यूज़ रहता है और ये बहुत चीप यानी कि सस्ता रहता है। इसका डिसएडवांटेज क्या है? इसका पुअर पेशेंट कंप्लायंस इसका एडवांटेज है। उसके साथ इसमें फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म भी होता है। बक्कल रूट ऑफ Administration में क्या होता है कि हम ड्रग को बक्कल म्यूकोसा में, अभी हम क्या करते हैं, ड्रग को गम्स और इनर लाइनिंग ऑफ चीक के बीच बीच में हम उस ड्रग को हम क्या कर देते हैं, प्लेस कर देते हैं और उधर से बक्कल म्यूकोसा उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसका एडवांटेज क्या है, इसमें फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होता, ये बाईपास कर देता है लीवर को। इसमें रैपिड एब्सॉर्प्शन होता है, मतलब एब्सॉर्प्शन बहुत फास्ट होता है। इसमें ड्रग स्टेबल रहता है हमारा। और इसका डिसएडवांटेज क्या है, अगर हमने इस ड्रग को गलती से भी सॉलो कर लिया यानी कि निगल लिया तो इसका एडवांटेज लॉस्ट हो जाएगा, इसका थेरापेटिक इफेक्ट आपको नहीं मिलेगा, आपको उधर ही रखना पड़ेगा।
इनर लाइनिंग चीक और गम के बीच में। तो इसमें हम लार्ज डोज नहीं दे सकते, इसमें स्मॉल अमाउंट ही देना पड़ता है और किसी किसी पेशेंट को एक इनकन्वीनियंट लगता है उधर बक्कल म्यूकोसा में रखना, यानी कि गम्स और इनर लाइनिंग में रखना, तो इसका एक डिसएडवांटेज है। अभी सबलिंगुअल मतलब क्या होता है कि हम इसमें क्या करते हैं, मान लो कि एक जीभ है और जीभ के नीचे हम क्या करते हैं, हम किसी भी ड्रग को हम रखते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, सबलिंगुअल रूट बोलते हैं, कीप्ट अंडर दी टंग। तो इसमें रैपिड एब्सॉर्प्शन होता है, इसमें रैपिड एब्सॉर्प्शन होता है और वो कहाँ से होता है, सबलिंगुअल म्यूकोसा से होता है। तो सबलिंगुअल म्यूकोसा में एक सबलिंगुअल वेन रहती है और ये सबलिंगुअल वेन से उसका एब्सॉर्प्शन हो जाता है। तो इसका एडवांटेज क्या है, रैपिड ड्रग एब्सॉर्प्शन, इसका एब्सॉर्प्शन इसका एब्सॉर्प्शन बहुत ज़्यादा रैपिड होता है और terminate drug after desire action by splitting. तो ड्रग का जो एक्शन है, हम अगर हमें डिज़ायर्ड एक्शन मिल गया उस ड्रग का तो हम उसको स्प्लिट करके यानी कि थूक के उस ड्रग को टर्मिनेट कर सकते हैं उस ड्रग के एक्शन को। इसमें फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं रहता और इकोनॉमिकल रहता है। इसका डिसएडवांटेज है इसमें आ, हम आ, इसमें इरिटेशन होता है ओरल म्यूकोसा का। Okay, irritation of the oral mucosa can cause. तो बिटर जो ड्रग होते हैं हम इस रूट से नहीं दे सकते और जो अनपैलेटेबल ड्रग होते हैं वो भी इस रूट से हम नहीं दे सकते। और उसके साथ इसमें लार्ज क्वांटिटी में हम ड्रग को नहीं दे सकते, इसमें स्मॉल क्वांटिटी में देना पड़ता है। तो कुछ लिमिटेड ड्रग रहते वही उस इस रूट से एब्जॉर्ब होते हैं और उसी ड्रग को हमको सबलिंगुअल से देना पड़ता है। पेरेंट्रल, पेरेंट्रल ये दो वर्ड से बना हुआ होता है, एक होता है प्यारा, प्यारा का मतलब होता है आउटसाइड, एक होता है एंट्रॉन, एंट्रॉन का मतलब होता है इंटेस्टाइन, यानी कि इंटेस्टाइन को बाईपास कर देता है। ओके, तो यूजुअली एक किससे डन होता है, नीडल से, नीडल से देते हैं यानी कि इंजेक्शन से देते हैं, तो मीटर डोज इनहेलर यानी कि इनहेलेशन रूट से देते हैं। इधर फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होता किसी भी पेरेंटल रूट में, चाहे वो इनहेलेशन हो चाहे वो इंजेक्शन हो, तो इसमें फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होगा। और ये अगेन इसका क्लासिफिकेशन दो टाइप में, एक इंजेक्टेबल जो हम नीडल से करते और एक होता है इनहेलेशन। तो इंजेक्टेबल के टाइप हम अभी देखने वाले। तो इंट्रावेनस में हम ट्वेंटी फाइव डिग्री से एडमिनिस्टर करते हैं ड्रग को, twenty five degree angle of administration है उसका, इसको याद रखना है, जी पैट में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। उसके साथ ही इसका हंड्रेड परसेंट एब्सॉर्प्शन है, इसको भी याद रखना है। जी पैट में इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हालांकि ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी हो गया, इसके बारे में अभी नहीं पूछेंगे पर याद रखना। उसके साथ ये हम इमरजेंसी के केस में भी यूज़ कर सकते हैं। और ये अगर किसी को डायरिया है, उसको वोमिटिंग हो रही है और अनकॉन्शियस पेशेंट है, उस केस में भी हम इसी ड्रग को यूज़ कर सकते हैं।
तो इससे हम बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भी ड्रग को दे सकते हैं, large quantities can also be given. तो desire blood concentration is achieve, तो जितना चाहिए उतना ब्लड कॉन्सेंट्रेशन हमको अचीव होगा। इसका डिसएडवांटेज क्या होगा? इसका डिसएडवांटेज है phlebitis and pain at the site of injection. तो फ्लेबिटिस का मतलब क्या होता है? Inflammation of the vein, inflammation of the vein wall, इसको बोलते हैं फ्लेबिटिस। इसका डिसएडवांटेज है फ्लेबिटिस, और जिधर हम इंजेक्शन दे रहे हैं उस साइड पे पेन होना एक इसका डिसएडवांटेज है। इसमें स्किल पर्सन लगता है, कोई भी आके इसको एडमिनिस्टर नहीं कर सकता। और अगर ये एक बार हमारे ब्लड में चला गया तो इसके एक्शन हम रिवर्स नहीं कर सकते, कांट रिवर्स the action. और एक एक्सपेंसिव होता है ये रूट ऑफ Administration कैसा रहता है, एक्सपेंसिव रहता है। इंट्रामस्कुलर में हम 90 डिग्री से देते हैं ड्रग को, और इसका एडवांटेज है इसके, इसमें एब्सॉर्प्शन बहुत ज़्यादा रैपिड होता है और इससे हम माइल्ड इरिटेंट ड्रग दे सकते हैं। इसमें फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होता है और हम गैस्ट्रिक इरिटेशन को इससे अवॉइड कर सकते हैं, मतलब इसमें गैस्ट्रिक इरिटेशन नहीं होता, there is no gastric irritation. इसका डिसएडवांटेज क्या है कि एक्सपेंसिव है और ये नर्व को डैमेज भी कर सकता है और पेनफुल है, इंजेक्शन बहुत पेनफुल रहता है इंट्रामस्कुलर का, क्योंकि इसको 90 डिग्री से हम देते हैं और एब्सेस फॉर्मेशन है भी इसका डिसएडवांटेज है। तो इसमें टेन एम एल तक की ड्रग देते हैं, इसका लिमिटेशन है। सबक्यूटेनियस यानी कि जिसमें हम ऑल वैक्सीन, इसको याद रखना है, जीपेट पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जो सभी वैक्सीन होती है वो हम क्या सबक्यूटेनियस रूट से देते हैं। पॉइंट ऑफ व्यू से याद में रखना है कि जो सभी वैक्सीन होती है हम सबक्यूटेनियस रूट से देते हैं। सिर्फ कोरोना की जो वैक्सीन है, कोरोना की जो वैक्सीन है वो हम इंट्रामस्कुलर रूट से देते हैं। और उसके साथ ही याद रखना कि बीसीजी वैक्सीन जो है वो हम कहाँ से देते हैं, इंट्राडर्मल रूट से देते हैं। ओके, तो इसका एडवांटेज क्या है सबक्यूटेनियस का, इसका एक्शन ज़्यादा देर तक रहता है, प्रोलॉन्ग एक्शन रहता है, क्योंकि इसमें एब्सॉर्प्शन बहुत स्लो होता है। तो certain hormonal drug are given by using implant, तो कुछ हार्मोनल ड्रग होते हैं इम्प्लांट का यूज़ करके हम इस रूट से देते हैं। तो इसमें सेल्फ Administration is possible, क्योंकि ये रूट हम इंसुलिन को देने के लिए प्रीफर करते हैं। ओके, इंसुलिन इसी रूट से देते हैं, तो ये सेल्फ Administration इसमें पॉसिबल होता है। तो इसमें बायो अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है और इसका फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं रहता है। इसका डिसएडवांटेज है कि लिटिल पेन होता है जिधर हमने इंजेक्शन दिया है उस साइड पे, और इधर उसका लिमिटेशन है कि इसमें सिर्फ हम स्मॉल वॉल्यूम यूज़ कर सकते हैं, यानी कि one two to M L तक ही ड्रग इसमें हम दे सकते हैं सबक्यूटेनियस रूट से। तो irritant drug can can't be given, irritant drug इस रूट से हम दे नहीं सकते।
तो इंट्राडर्मल क्या होता है, इस, इसको भी याद रखना जीपैट पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें डायग्नोस्टिक एजेंट दे सकते हैं, इस रूट से हम डायग्नोस्टिक एजेंट देते हैं। उसके साथ ही बीसीजी वैक्सीन भी हम इंट्राडर्मल रूट से देते हैं। ओके, इधर याद रखना है कि इधर जो उसका लिमिटेशन है zero point one M L तक ही हम इस रूट से हम ड्रग को देते हैं। और ये जिधर बाल नहीं होते, जिधर हेयर नहीं होते, उस साइड पे हम क्या करते हैं उसको इंजेक्ट करते हैं, जैसे कि आर्म में, बैक में और बहुत सारी जगह जहाँ पर हेयर नहीं होते उधर हम इसको एडमिनिस्टर कर सकते हैं इस इंजेक्शन को। इंट्राथेकल मतलब क्या होता है, जहाँ हम ड्रग को जो स्पाइनल कॉर्ड रहता है उस स्पाइनल कॉर्ड में एक सब एरेकोनाइड स्पेस रहता है, उसमें हम उस ड्रग को क्या करते हैं एडमिनिस्टर कर दे कर देते हैं, यानी कि उस उधर हम उस ड्रग को इंजेक्ट कर देते हैं। और सर्टन एंटीबायोटिक्स और एंटी मैलिग्नेंट ड्रग, जो एंटीबायोटिक्स रहती है कुछ कुछ और कुछ एंटी मैलिग्नेंट ड्रग रहते हैं, उस ड्रग को हम इंट्राथेकल रूट से देते हैं। तो इंट्रा आर्टेरियल मतलब क्या होता है, इधर हम डायरेक्टली आर्टरी में इंजेक्ट करते हैं ड्रग को। ओके, तो एंटी मैलिग्नेंसी जो कंपाउंड है वो इस रूट से हम देते हैं। तो इंट्रा आर्टिकुलर क्या होता है, जिसमें हम ड्रग को डायरेक्टली जॉइंट में देते हैं और ये ज़्यादातर हम इन्फ्लामेशन के केस में यूज़ करते हैं और इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग देते हैं इस रूट से हम। तो स्टेरॉयड एक anti inflammatory anti inflammatory drug से जो कि हम इंट्रा आर्टिकुलर रूट से देते हैं। इंट्रा मेडुलरी मतलब क्या होता है, जिसमें हम ड्रग को बोन मैरो में देते हैं, ओके, इंजेक्ट करते हैं और ये रेयरली यूज़ है, अभी ज़्यादातर यूज़ नहीं करते हम इसको। इंट्रा पेरिटोनियल मतलब क्या होता है कि जिधर हम ड्रग को okay administered into the serum membrane in between the viscera and lining of the abdominal cavity. Okay, जो किसके बिटवीन हम देते हैं कि विजरा और जो लाइनिंग है एब्डोमिनल कैविटी उसके बीच में जो सीरम मेम्ब्रेन रहता है, सीरम मेम्ब्रेन रहता है, उसमें हम क्या करते हैं उस ड्रग को एडमिनिस्टर्ड करते हैं बाय यूजिंग दी इंजेक्शन और इसी रूट को हम क्या बोलते हैं इंट्रा पेरिटोनियल रूट बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं बेसिकली हम पेरिटोनियल कैविटी में ड्रग को इंजेक्ट करते हैं। तो जो इन्फेंट होते हैं उसको ग्लूकोज और सलाइन देने के लिए हम ये रूट प्रीफर करते हैं और इसमें पेरिटोनियल डायलिसिस के लिए भी हम ये रूट यूज़ करते हैं। तो ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना कि इंजेक्शन और उसका एंगल क्या है। तो इंट्रावेनस के केस में, इंट्रावेनस के केस में एंगल है 25 degree Celsius, sorry 25 degree. Subcutaneous के केस में 45 डिग्री, इंट्रामस्कुलर में 90 डिग्री, इंट्राडर्मल में 10 टू 15 डिग्री। ये बहुत सारे इंजेक्शन है, पर इस इंजेक्शन का आपको याद रखना पड़ेगा एंगल, जी पैड में पूछ सकते हैं।
तो इनहेलेशन रूट जो कि एक पेरेंटल का दूसरा टाइप है, जिस ज़्यादातर जो इनहेलेशन रूट है हम अस्थमा के केस में प्रीफर करते हैं और जिधर निमोनिया का इन्फेक्शन है उस केस में भी हम इनहेलेशन रूट प्रीफर करते हैं। तो मीटर डोज इनहेलर इस रूट से काम करते हैं। मीटर डोज इनहेलर यानी कि एरोसोल, जिसका पार्टिकल साइज़ फिफ्टी माइक्रोन से कम होता है और ज़्यादातर हम इधर फाइव टू टेन माइक्रोन तक पार्टिकल साइज़ यूज़ करते हैं अगर हमें इनहेलेशन रूट से देना है तो। इसका एक्शन रैपिड एक्शन रहता है। ओके, इसका रैपिड इसका एक्शन बहुत ज़्यादा रहता है फास्ट, और इसमें फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म बिल्कुल भी नहीं होता। और इसका एडवांटेज क्या है कि इसमें सेल्फ Administration पॉसिबल है, तो इसमें इंजेक्शन की कोई ज़रूरत नहीं होती, नीडल की कोई ज़रूरत नहीं होती, तो इसमें हम सेल्फ एडमिनिस्टर कर सकते हैं ड्रग को। और इसमें रैपिड एक्शन भी रहता है, उसके साथ ही वो कंट्रोल रिलीज डिलीवरी के लिए भी हम इस रूट का यूज़ करते हैं। ओके, अगर हमें कंट्रोल रिलीज डिलीवरी करनी है रेस्पिरेटरी ट्रैक में तो उस केस में भी हम क्या करते हैं, इनहेलेशन रूट को प्रीफर करते हैं। उसका डिसएडवांटेज क्या है कि इरिटेशन कॉज होता है कुछ कुछ ड्रग से, और कुछ ड्रग का डोज एस्टिमेशन करने में डिफिकल्टी जाती है, ये इसका डिसएडवांटेज है। और ये एक्सपेंसिव, ये एक्सपेंसिव ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। तो लोकल रूट जहाँ पे लोकल एक्शन मिलती है हमको, और इधर हमें ड्रग की लिपिड सोल्यूबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जितना ज़्यादा लिपिड सोल्यूबल होगा उतना ज़्यादा उसका लोकल एब्सॉर्प्शन होगा। ओके, तो इसके बेसिकली तीन टाइप होते हैं, टॉपिकल, डीपर टिश्यूज़ और आर्टीरियल सप्लाई। ओके, तो आर्टीरियल सप्लाई इसमें इंट्रा आर्टीरियल इंजेक्शन आता है, इसमें इंट्रा आर्टीरियल इंजेक्शन आता है, और टॉपिकल में स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन में हम ड्रग को अप्लाई करते हैं तो इस, इसमें स्किन एंड म्यूकस मेम्ब्रेन आएगा, और डीपर टिश्यू यानी कि रेट्रोबल्बार इंजेक्शन ये आएगा डीपर टिश्यू में। ये हो गए local route of administration. So thank you for watching my video.